तगड़ा वाला, क्योंकि शिप है ना जहाँ है बस उसकी सीढ़ियाँ निकाल ली गई है ताकि हम भाग ना सके, क्योंकि हम काला पानी की सज़ा प्राप्त कर चुके हैं। पहुँच गए भाई टाइम से, मैं तो पहुँच गया, बट क्या है यहाँ पे और थोड़ा टाइमिंग का कुछ है, कुछ शिप में है ना कुछ रिपेयर वगैरह होने के लिए गया था, मैंने पीछे बात किया था सर से अंदर, तो रिपेयरिंग वगैरह के लिए गए थे, तो उस वजह से थोड़ा देखते हैं अब कितना टाइम लेता है। मैं तो वैसे ही टाइम लेके आया हूँ, तो देखता हूँ मैं फर्स्ट एक्सपीरियंस क्या होता है। बाई एयर आना चाहिए, बाई शिप आना चाहिए, तो वो अपन देखते हैं। ये सर हैं यहाँ पे इस पोर्ट पे जॉब करते हैं, और ये जो सामने ब्रिज आप देख रहे हो उठा हुआ, वो ब्रिज पे इनकी ड्यूटी है। तो आप ये कैसे, इस पे किस हाइट का जहाज़ आता है जब उठाते हो आप?
इसका ऐसा है जैसे हमारा कलकत्ता या क्या बोलता है इसको, डॉक से हमारा परमिशन मिलता है, जो आप खोल देना इसको, जो 4-5 आपको क्या बोलता है।
चलो कोई नहीं, इनको थोड़ा क्या है कैमरे पे है ना <laughs> आज मतलब आते नहीं है, तो इनको थोड़ा कंफ्यूजन है, क्योंकि वहाँ से जो ऑपरेटिंग का जो शेड्यूल बनता होगा उस हिसाब से इसका टाइमिंग दिया जाता है और वहाँ से इनको कोऑर्डिनेट किया जाता है, तो उस हिसाब से ये ब्रिज को है ना ओपन करते हैं। तो नीचे से है ना जो अपना जो कुछ सामान होता है, जैसे कि उसको यहाँ पे बंगाल की खाड़ी की तरफ जाना होता है, तो वो जहाज़ यहाँ से सामने से निकल के जाता है। तो चलो मिलते हैं आप लोगों को बोट पे। हर जगह का मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा नहीं, क्योंकि ये अपने कुछ कुछ एरिया तो अपनी सिक्योरिटी रीज़न से भी रहने चाहिए <laughs> और कुछ चीज़ें अपनी प्राइवेसी भी रहनी चाहिए, देश पहले है। <laughs> कोलकाता के पोर्ट पे बैठा हुआ हूँ और मैं आपको पूरा वीडियो नहीं दिखा सकता, क्योंकि ये हमारे देश के मतलब से जुड़ा हुआ भी सवाल है, तो इसके लिए मैं आप लोगों को कुछ भी नहीं दिखा सकता यहाँ से आगे। और मेरा जो हालत है ना अभी गर्मी से बहुत बुरा हाल हो चुका है, तो मैं आपको है ना इससे आगे का कुछ भी नहीं दिखाने वाला। बाकी है ना बहुत अच्छा है, आओ आप, थोड़ा बहुत तो सर्वाइव करना पड़ेगा हमारे को, क्योंकि एक्चुअल में क्या है कि यहाँ पर टूरिस्ट ज़्यादा है नहीं, तो उतना डेवलपमेंट है नहीं। अब महीने में एक बार शिप चल रहा है, तो उसी हिसाब से सारे अरेंजमेंट हैं। तो ओके, इधर देखना हो चुका हूँ। वैसे बाई एयर जाना कुछ ज़्यादा बेटर रहता, बट क्या एक्सपीरियंस लाइफ में है ना, हर चीज़ का करना चाहिए। तो इसमें जा रहे हैं। और बाई रोड अभी यहाँ से, क्योंकि मेंटेनेंस के वजह से है ना, वो बोट जिस जगह से पर्टिकुलर जा रहा था वहाँ से नहीं जाके थोड़ा सा यहाँ से 1.5 किलोमीटर के आसपास से जा रहा है। तो आप लोगों को बताऊँगा। और ये देखो सभी को बस में वो अपना पीछे, और ये यहाँ पे आप सामने देख रहे हो, इस रोड से निकलेंगे और देखते हैं। और वो पीछे से अपना ब्लॉग बनाया जा रहा है। ये देखो, दिखा कोई हैंड ओवर। <laughs> तो मिलता हूँ मैं आप लोगों से आगे। सिर्फ ये नालंदा वाला, और इसी में हम जा रहे हैं। अगले 80 घंटे तक इसी में अब बिताना है हमें। 80 से कितना होता है ये तो पता नहीं, लेकिन इसमें अगले 80 घंटे तक हमारे को इसी में रहना है। ये बोट में आ गया, बोट में आ गया। और ये देख रहे हो यहाँ से, ये देखो, ये यहाँ पे अभी है सिर्फ है ना, समुंदर में नहीं है। और मैं देख रहा हूँ अभी सामान को है ना एडजस्ट करता हूँ। ये सामने है ना लॉकर रूम भी दिया हुआ है। तो अभी थोड़ी देर हम लोग है ना अभी भी वेट कर रहे हैं इस शिप का निकलने का। अभी भी हम है ना जो कोलकाता के पोर्ट पे ही है ना खड़े हैं, आप देख सकते हो चारों तरफ का। और ये अप्रोक्सीमेटली मेरे हिसाब से जहाँ तक मुझे उन लोगों ने लोकल जो है ना, जो लोकल लोग थे जो port blair के, उन लोगों ने मुझे कहा था कि ये कम से कम रात से पहले नहीं निकलेगा, सुबह आप जागोगे तो समुद्र के बीच में पाओगे। तो मैं आपको जितना ये दिखा सकता हूँ उतना दिखा रहा हूँ। और ये बोल रहा है मैं सुन रहा हूँ।
तो टोटल 13 मील्स मिलेंगे आपको। तो वही कूपन हमने ले लिया क्योंकि बार बार रोज जाना कूपन कटाना, हमने सोचा छोड़ो, सबने ले लिया भाई अपने। ठीक है, चाय वाय पी रहे हो?
चाय बिल्कुल फर्स्ट क्लास। देखो भाई बात ऐसा है, बार बार चक्कर लगाए 30 रुपए के लिए, हमने सोचा कूपन ले लेते हैं, बार बार चक्कर ना लगाए वही बेटर है। और हम सारे भाइयों में है ना भाईचारा इतना ऐसा हो गया है, ऐसा लगता है कि हम लोग है ना बचपन के बिछड़े हैं ना, बुढ़ापे में मिले हैं। <laughs> तो आप लोग भी जब भी आओ तो मेरे हिसाब से है ना एक साथ ही बुक कर लोगे, तो बार बार वहाँ पे लाइन में लगोगे ये सब करोगे।
हाँ हाँ, फालतू में क्यों करोगे, एक बार कर लोगे।
और वही चीज़ है, आपको है ना चीज़ मतलब टी वगैरह ये सब सारी चीज़ें है ना मिल जा रहा है, ठीक है। बार बार ऊपर जाओगे नीचे जाओगे तो कोई मतलब वाली बात नहीं है। अब फिर है ना कल से है ना फिर है ना वो
मौसम
समझ मौसम थिकनेस, तो इससे बढ़िया है कि एक साथ ले लो, 100 और 200 रुपये मत देखना, बाकी चलेगा। ये हम लोग है ना कोलकाता में अभी भी है ना इसी जगह पे हैं। और खैर कोई नहीं, टेक्निकल इशू तो कुछ भी हो सकता है। और टूरिज़्म के लिए जितना भी अच्छा हो सके उतना ही है ना अच्छा है, क्योंकि इस रूट पे है ना कुछ ज़्यादा है ना ट्रैवल के लिए कुछ है नहीं। तो कुछ महाराष्ट्र से हैं, कुछ बंगाल से हैं, और वो सभी हैं तीनों जने। तो मेरे है ना काफ़ी कुछ मतलब कईयों को मैं सब पहले से जानता था, कईयों को है ना थोड़ा नए जान पहचान होती, यही होता है ट्रैवल का मतलब। तो ट्रैवल्स में यही फ़ायदा है। वो लाल टी शर्ट में जो बंदा है ना उसको है ना आप लोगों ने भी थोड़ा बहुत देखा होगा, थोड़ा बहुत कह रहा हूँ, ज़्यादा नहीं कह रहा, क्योंकि बंदा है ना थोड़ा थाईलैंड में बसों का दीवाना है। जितना बंदे के अंदर में है ना बसों का क्रेज़ है ना, जो बस है ना मतलब इस दुनिया में ऐसा कोई बस नहीं होगा जिसमें उसने ट्रैवल नहीं किया होगा।
और ये भाई है ना, ये भाई एडवेंचर का इतना शौक है कि इन्होंने है ना कोई जानकारी नहीं लिया, लेकिन फिर भी आ गए, तो इसीलिए इनको सलाम है, क्योंकि है ना। और ये यहाँ पे दूसरा बंदा, ये भी ऐसा ही है। कहने का मतलब एक से एक है ना, जो साइको होते हैं ना, वो सारे के सारे इसी शिप पे हैं। तो मतलब साइको इसका मतलब मैं भी हूँ, ऐसा नहीं है, लेकिन साइको का मतलब ये नहीं कि उस टाइप के साइको, यानी कि इनके अंदर एक्सप्लोर करने की है ना वो कैपेसिटी है जो हर किसी में नहीं नज़र आता है। तो भाई लोगों, आप लोगों के लिए है ना एक थम्सअप बनता है, थम्सअप आप खिला देना, अंगूठा मैं दिखा दूंगा। <laughs> Thanks. अब जेसीबी है ना, अब वो क्रेन से वो हटा रहा है, वो सामने जो वाइट शर्ट में दिख रहा है वो उसके अंदर है ना हुक डालेगा और निकालेगा उसको। और काफ़ी देर से हम वेट कर रहे थे। और अभी है ना ये नीचे का जो देख रहे हो आप, ये भी है ना खुलना बाकी है, ये जो देख रहे हो आप इस जगह पे। तो अभी इसको कम से कम है ना 15 से 20 मिनट है ना पकड़ के चलो लगेगा। और यहाँ से इसको छोड़ने में कम से कम 1 घंटा से 1.5 घंटा लगेगा इसको। तो कोई नहीं, उस समय तक मैं खाना भी खा लूँगा। लेकिन अब जो देख रहे हो आप क्रेन के सामने में देख रहे हो आप, तो वो आप देख सकते हो कि ये उसको अब अपने फाइनल पोजीशन में आ चुका है। और वो जो कुछ सामान देख रहे हो उस गाड़ी के बगल में, वो अब है ना महीने भर 15 दिन 20 दिन है ना, जितने भी दिन रुके, कोई दूसरा शिप ना जाए जब तक पड़ा रहेगा यहाँ पे, या इनके यार्ड में या इनके गोडाउन में पड़ा रहेगा। तो कभी बुकिंग वगैरह करवाओ तो सोच समझ के करवाना, कुछ ऐसा ही हालात हो रखे हैं इस समय प्रेजेंट टाइम में। मैं नीचे की बात कर रहा हूँ, वो जो कंटेनर के जैसा दिख रहा है उसकी नहीं बात कर रहा हूँ, वो तो है ना किसी में चला जाएगा, लेकिन वो नीचे जो उस गाड़ी के नीचे है ये वाला, उसकी बात कर रहा हूँ। तो चलो भाई इतना ही यार, अभी भी है ना क्रेन का कोई अता पता नहीं है। तो चलो ठीक है, मिलते हैं आप लोगों से आगे। अब ये देखो आप, ये जो आपको है ना, ये आपको
बस हो गया, निकाल दिया, बस खत्म, चलो।
निकाल दें। अब ये आपका निकल गया, और जो भी इनका आपस का जो डिस्ट्रीब्यूट था वो सॉल्यूशन हो गया होगा, और इससे आगे मैं कुछ बोल नहीं सकता।
<laughs>
तो चलो, जय माता दी, जय हिंद, सत श्री अकाल, नमस्ते। लोग खाना है ना हमारा आ गया इस तरीके का, और देखते हैं भाई कैसा क्या है। गर्मा गरम, मेरे हाथ में है ना जलन हो रही है भयंकर वाला।
उधर बैठना है ना भैया।
हाँ उधर ही बैठना है। चलो ये भैया है ना लाइन में लगे हुए हैं, फ्री का खाना नहीं खाने का ज़्यादा। मैंने एक मतलब एक चावल वगैरह लिया है इन्होंने, वेज लिया है और खाना अच्छा है। कैसा खाना लगा आपको?
अच्छा है, सच में।
अच्छा है। मराठा भाई को अच्छा लगा, मेरे को अच्छा लगा। मी मराठा बोलते जय जय महाराष्ट्र, जय शिवाजी।
महाराष्ट्र।
बोलो भाई कैसा चल रहा है? खाने का मस्त, जीने का मस्त,
एकदम आराम से खाने का, पीने का, सोने का, ठंडा पानी पीने का।
को चावल ही नहीं मिला, इतना टेस्टी चावल बना हुआ है यहाँ का, सभी खा खा के
चावल क्या थाली नहीं मिली, थाली वो कह रहे थे कि एक देसला लेके बंदा आया था, वो सारा चावल ले गया।
थाली नहीं मिला। ये मेरी बात कर रहा है, मेरी बात कर रहा है। जो शिप है ना, शिप सामने जो देख रहे हो आप, ये शिप है ना, सामने से किसी भी कंट्री का हो ये निकल रहा है और हम लोग यहाँ पे मक्खियाँ मार रहे हैं, क्योंकि हमारे साथ में है ना ये धोखेबाजी हुआ है। धोखा नहीं कहूँगा मैं, क्योंकि जैसा है हम जो पैसेंजर है 200 मतलब 200 199 है, लेकिन इस 500 लोगों का कैपेसिटी है, लेकिन 199 का वो आया है ये। लेकिन है ना पैसेंजर कम और कार्गो ज़्यादा है, तो उसके हिसाब से है ना अब इनको कार्गो भी लोड करना था, बट इन्होंने कार्गो लोड कर लिया, फिर भी इनको है ना डॉक से है ना परमिशन नहीं मिला है, क्योंकि इन्होंने रजिस्ट्रेशन ही नहीं करवाया उस टाइम से कि मेरे को इस टाइम पे निकलना है। पिछले 10 घंटे से शिप है ना कोलकाता के है ना मतलब पोर्ट पे है ना रुकी हुई है। और मैंने ये कंबल वगैरह लिया है, 500 का सिक्योरिटी डिपॉजिट में ये कंबल देते हैं यहाँ पे। और कुछ ऐसा था कंडीशन जो मैंने है ना DELUXE CLASS का बुक नहीं करवाया मैंने, क्योंकि मेरे जो <laughs> फ्रेंड लोग हैं वो सभी थे ना, वो सभी मेरे से बोले कि आप है ना बजट मतलब बजट ट्रैवल करो, तो इस वजह से मैंने आप लोगों के लिए है ना बजट ट्रैवल किया। बट मुझे ऐसा लग रहा है, मतलब ऐसा अभी लग रहा है प्रेजेंट टाइम में, यदि है ना कल को टूरिस्ट बढ़ गए, डिमांड बढ़ गया, तो कुछ भी हो सकता है, वो मैं कह नहीं सकता। लेकिन अभी है ना प्रेजेंट टाइम में शिप से आने का मतलब है ना अपने आप अपना टाइम सबसे ज़्यादा वेस्ट करना है, क्योंकि 16 तारीख का शिप था, 17 को 11 बजे का चलने का टाइम था, लेकिन अभी जो रात को है ना मतलब सुबह मॉर्निंग की टाइम आ रहा है। 17 को हम बोर्डिंग किए हैं करीब 2:30 बजे दिन में, और कल मॉर्निंग का है ना हमें है ना वो हुआ है। वैसे तो कोई बात नहीं, मैं तो इतना टाइम मैंने मतलब 20 दिन का टाइम लेके चला था, बट है ना आप वहाँ से निकलो कहीं से भी अपने सिटी के हिसाब से, तो आप ट्रस्ट मत करना, इनका कोई टाइम टेबल होता है। फिर भी है ना आप अपने हिसाब से सोचना। मैं ये नहीं कहूँगा कि ये अपने टाइम से नहीं चल सकते, चल सकते हैं, लेकिन कॉन्फिडेंस मत रहना, ये मैं कहना चाहता हूँ।
Good morning from Bay of Bengal.
और मैं भी है ना यहीं पे हूँ।
आँख और आँख खुला तो सामने समुंदर था।
और आँख खुला तो सामने है ना, सामने मतलब हमारे सामने में एक ही चीज़ था, क्या था मालूम है हमारे सामने में?
समुंदर।
नहीं, हमारा चूतियापा काटा गया है तगड़ा वाला, क्योंकि शिप है ना जहाँ है बस उसकी सीढ़ियाँ निकाल ली गई है ताकि हम भाग ना सके, क्योंकि हम काला पानी की सजा प्राप्त कर चुके हैं। या 4 दिन के लिए हो चाहे 5 दिन के लिए हो, लेकिन बट हम काला पानी में सजा बांट रहे हैं। ना हम अपने मर्जी से खा सकते हैं, ना हम धो सकते हैं, ना पी सकते हैं, मतलब अर्थात कहने का मतलब ये पी पानी ना उसके बाद में ना धो सकते हैं।
पानी।
अब उसके बाद में ये जो कपड़े हैं ना, कपड़े मेरा भी इच्छा नहीं हो रहा है, I am just joking man, क्योंकि मेरे को है एक चीज़ और कमाल की बात बताऊँ आपको, ये इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा कि किस वजह से यहाँ पर रुका हुआ है ये शिप, किस वजह से इन्होंने अब तक है ना इसको डिपार्चर नहीं किया है। तो भाई मेरा एक ही है, मैंने है ना लोकल लोगों से बातचीत किया था, उन लोगों ने बोला कि ये लोकल है, मतलब अंडमान निकोबार के लिए ये, मतलब सिर्फ वहाँ के लोकल के लिए शिप चलाते हैं ये। और एक बार में उन लोगों ने बताया, मैं एक्चुअल कंफर्म नहीं हूँ कि इसके अंदर 10 लाख का तेल जल जाता है, तो हो सकता है जल भी जाता हो। तो मैं गवर्नमेंट से एक यही रिक्वेस्ट करूँगा, 10 लाख का तेल जला के आप है ना 200 पैसेंजर को लेके जा रहे हो, तो वो 10 लाख है ना 200 लोगों को दे दो यार, उसमें डिवाइड एंड जितने पैसे का वो फ्लाइट से चले जाएंगे, और उनका कोई सामान होगा वो कार्गो से भी हो जाएगा। फालतू में आप है ना सैलरी का पैसा खर्चे कर देते हो यार, आइडिया मैनेजमेंट आपका बेकार है, आप सैलरी का पैसा फालतू में खर्चे कर रहे हो। या तो आप अपने आप को सुधार लो, अपने मैनेजमेंट को सुधार लो, नहीं सुधर रहा है तो जो मैनेजमेंट का जो अधिकारी है ना उसको पहले फुर्सत में चलता कर दो यहाँ से, तब जाके आपकी है ना ये जो बंदोबस्त है ना सही चलेगा। मिलते हैं आप लोगों से, देखते हैं कैसा क्या है, नहीं तो चिप्स वगैरह तो मिलेगा ही। हाँ ये पकड़ो, चिप्स वगैरह तो मिलेगा ही।
चाय चाय चाय।
चाय हो भाई, चाय, ये चाय कितना पिएगा?
हाँ वो सॉरी सॉरी रह गया। ठीक है।
हाँ ये चाय और ये मेरा आ गया, और ये है कुछ बटर वटर तो मिलेगा नहीं क्योंकि जो प्राइस है उस कंडीशन में। अरे वो लाइन लग गया, ये हॉस्टल वाले लाइन लगे हैं हमारे भाई। हॉस्टल में है ना वो मेस, हॉस्टल वाला जो मेस है उसका कंडीशन है।
भाई वो कहाँ गया बंदा?
वीडियो बहुत बड़ा हो गया भाई लोगों, तो इससे आगे का एपिसोड नेक्स्ट वीडियो में आप लोग देख लेना, क्योंकि आप लोग भी बोर हो जाओगे यदि एक ही चीज़ देख देख के। अभी भी सिर्फ हमारा है ना एक ही जगह पर रुका हुआ है, तो भाई कोलकाता पोर्ट से अभी परमिशन मिले या ना मिले कोई पता नहीं। तो आप लोगों को सारी अपडेट है ना इससे आने वाले आगे वाले वीडियो में डाल दूंगा मैं। जुड़े रहना और लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.